नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sanawal EduTech यूट्यूब चैनल। दोस्तों बात करेंगे एमपी बारहवीं बोर्ड परीक्षा 2024 का पेपर आ चुका है, यानी कि set A B C D चार सेट आ चुके हैं। चारों सेट आपको एक ही वीडियो में देखने के लिए मिलने वाले हैं। तीन घंटे का एग्जाम और मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे 80 नंबर रहने वाले हैं। और बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे आंसर भी आपको बताऊंगा साथ साथ इस पेपर के अंदर। तो चारों सेट जरूर देखें, जिसको भी ए देखना है देख सकते हैं, बी देखना देखना है देख सकते हैं, सी डी, यानी कि चार सेट आपको इस वीडियो में देखने के लिए मिलने वाला है। वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है बट आपको बहुत फायदेमंद होने वाला है इस पेपर के बारे में। तो बात करते हैं क्योंकि आपका एग्जाम है कुछ ही पल में स्टार्ट होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेक्शन ए के अंदर जो पहला क्वेश्चन है, यहाँ पे बात करिए पैसेज दे रखा है और पैसेज 10 नंबर का है। इसमें से जो भी छोटे छोटे क्वेश्चन आएंगे सभी क्वेश्चनों के आंसर की आपको इसमें ही देखने के लिए मिल जाएगी। ठीक है, तो पैसेज को आप फटाफट से नोट कर लीजिए और इसके जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा और इस साइड में यानी कि दोनों साइड में आपको क्वेश्चन देखने के लिए यहाँ पे मिलने वाले हैं। फटाफट से दिखाऊंगा मैं आपको डायरेक्टली, तो आपको नोट करते रहना कि ऑप्शन में क्या आएगा और यहाँ पे आपको लास्ट में आंसर के इसका देखने के लिए मिल जाएगी। और ठीक है, ये 10 तक हो चुके आपके और इन जो भी क्वेश्चन है इन सभी के आंसर की ये रही आपकी स्क्रीन पे पहले से लेके 10 तक, तो इसको नोट कर लेना। और उसके बाद में बात करते हैं इधर आपका जो दूसरा नंबर क्वेश्चन है, इधर आपका नंबर चल रहा है 4 नंबर। ठीक है, 4 नंबर क्वेश्चन इधर देख सकते हैं और 2 नंबर का ये क्वेश्चन है, ये पैसेज दे रखा है, इसके भी जो भी क्वेश्चन आएंगे उन सभी क्वेश्चनों के आंसर देना है। 4 नंबर क्वेश्चन में आपको यहाँ पे अथवा के अंदर भी देखने के लिए मिलेगा, इनकी लेटर लिखना होगा। जो 5 नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपको पैराग्राफ लिखना होगा किसी एक पर। ठीक है, और यहाँ पे इसमें अथवा में भी देखने के लिए आपको मिलने वाला है। साथ साथ इधर यहाँ पे एक नोट्स बनाना है, दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है इसके अंदर नोट बनाने हैं और टाइटल भी आपको लिखना होगा। उसके बाद में सेक्शन बी की बात करते हैं और इधर आता है आपका सेक्शन सी के अंदर। सेक्शन बी के अंदर तीसरा नंबर का जो क्वेश्चन है ये आपको आपकी जो बुक्स है उसमें देखने के लिए आपको मिल जाएगा। उसके बाद में इसमें अथवा में भी दे रखा है और उसके बाद में आपको सेक्शन सी इधर है और ये वाला जो ऊपर वाला जो मैंने बता दिया 4 और 5 नंबर क्वेश्चन। ठीक है, उसके बाद में आता है 6 ग्रामर का है, इसके आंसर भी आपको यहीं पे देखने के लिए मिल जाएंगे सभी क्वेश्चनों के आंसर। ये रहे आपके आंसर इन सभी क्वेश्चनों के। ठीक है, जो भी 5 क्वेश्चन है 5 क्वेश्चनों के आंसर की है। 7 नंबर वाला जो क्वेश्चन है ये 5 नंबर का है। उसके बाद में आता है नेक्स्ट जो 7 नंबर वाले क्वेश्चन के अंदर 1 और 2 पार्ट्स आते हैं पहले का, उसके बाद में दूसरा आता है, फिर तीसरा, फिर 4, फिर 5, फिर उसके बाद में आएगा 8 नंबर वाला क्वेश्चन। सेक्शन डी के अंदर 8 नंबर वाला जो क्वेश्चन इसके अंदर भी आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे और इन सभी क्वेश्चनों के ऑप्शन के आंसर है आपको इधर देखने के लिए आपको मिलने वाले हैं।
ठीक है, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे, ये रहे इन सभी क्वेश्चनों के आंसर। उसके बाद में नाइन क्वेश्चन आता है, ये तीन नंबर का है, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पे आपको ऑप्शन भी देखने के लिए मिलेंगे नाइन क्वेश्चन के अंदर, और नाइन क्वेश्चन के आंसर की ये रही। उसके बाद में बी पार्ट आता है, चार नंबर का क्वेश्चन है भी, इसको भी नोट कर लेना। उसके बाद में यहाँ पे नेक्स्ट आता है वन टू थ्री फोर, इसके आंसर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाले हैं। तो फटाफट से नोट करते रहना और इस पेपर को अच्छी तरह समझ लेना। दसवां जो क्वेश्चन है ये रहा, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, यानी कि छोटे छोटे क्वेश्चन दिए गए और इन क्वेश्चन आपके जो बुक से क्वेश्चन है सभी के सभी आपके बुक में ही देखने के लिए आपको मिल जाएंगे क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद में ग्यारह नंबर क्वेश्चन आता है, फिर आपको इसमें चार पार्ट देखने के लिए मिलेंगे, चार क्वेश्चन, और इधर आपको यहाँ पे जो पांच क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद में बारह नंबर क्वेश्चन आता है, बारह नंबर क्वेश्चन भी आपको चार क्वेश्चन देखने के लिए यहाँ पे मिलने वाले हैं। आपको एनी टू क्वेश्चन यानी कि दो क्वेश्चन आपको हल करना है इसके अंदर। तेरह नंबर जो क्वेश्चन है उसमें भी आपको दो क्वेश्चन ही करना है, बट आपको चार क्वेश्चन यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाले हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सेट के हिसाब से। इसके बाद में आपको सेट बी भी बताऊंगा। तो ये आपका सेट कंप्लीट हो चुका है ए। अब बात करते हैं सेट बी के बारे में। ये आपका सेट दोस्तों बी है, ठीक है। इसके अंदर जो पहला क्वेश्चन है, तो ये आपका पहला पैसेज वाला क्वेश्चन है, और इसके जो भी यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए इन सभी क्वेश्चनों के आंसर के आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाली है। बट आप एक बार क्वेश्चन देख लीजिए कि इसमें क्वेश्चन में क्या क्या दे रखा है यहाँ पे। और फिर आपको यहाँ पे पाँचवा और छः सात आठ नौ दस, दस क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं पैसेज में, और इन सभी क्वेश्चनों के आंसर के आप स्क्रीन पे है। दूसरा नंबर जो क्वेश्चन है ये भी आपका कितने नंबर का है यहाँ पे, चार नंबर का है। इसमें आपको क्या करना होगा, नोट बनाने होंगे। सेम ऐसे ही एग्जाम पैटर्न आएगा था आपका, जो एग्जाम ऐसे ही पूछा जाएगा क्वेश्चन और ऐसे आपको आंसर देने होंगे। उसके बाद में सेक्शन बी के अंदर बात करते हैं, राइटिंग स्किल वाला है, तीन नंबर वाला जो क्वेश्चन है जो आपकी जो बुक है उसके अंदर है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे अथवा पूछा है, चार नंबर क्वेश्चन उसमें लेटर लिखना होगा और इसके अंदर आपको अथवा भी देखने के लिए मिल रहा है। उसके बाद में पाँच नंबर आता है, पाँच नंबर का अथवा है। फिर सेक्शन सी के अंदर आते हैं फिल इन द ब्लैंक्स, यानी कि जो खाली स्थान है वो भरने हैं, ठीक है। इसका आपको आंसर की भी आपको देखने के लिए इसकी मिल सकती है। हाँ बिल्कुल इसकी आंसर की है वो आपकी स्क्रीन पे ये रही। उसके बाद में सात नंबर का जो क्वेश्चन है ये पाँच नंबर वाला है और इसमें आपको एक के अंदर एक कुछ पॉइंट आपको देखने के लिए मिलेंगे, A B C D E, और इन सभी क्वेश्चनों के आंसर की आपकी स्क्रीन पे है।
और उसके बाद में आता है सेक्शन डी के अंदर टेक्स्ट बुक वाला आठ नंबर वाला क्वेश्चन है, ये भी पाँच नंबर का है, ठीक है। और इसकी आंसर की आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाली है, इसको अब नोट कर लेना। उसके बाद नाइन नंबर क्वेश्चन आता है, ये भी चार नंबर चार मार्क्स का है भी, वन टू थ्री, और इन सभी क्वेश्चनों के आंसर की ये रही। उसके बाद में आता है बी पार्ट, बी पार्ट पाँच नंबर का है और इसके भी आंसर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाले हैं, ये रहे, ठीक है, वन टू थ्री फोर के। दस नंबर क्वेश्चन है, इसमें शॉर्ट क्वेश्चन दिए गए हैं, शॉर्ट क्वेश्चनों के आंसर की जो आपकी जो बुक्स है और उसमें देखने के लिए आपको मिलेंगे। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, ये छः नंबर का है, इसमें आपको तीन क्वेश्चन करने हैं, वन टू थ्री फोर के अंदर, फाइव फाइव में तीन क्वेश्चन करने हैं। उसके बाद बारह नंबर क्वेश्चन आता है यहाँ पर चार नंबर का, जिसमें दो क्वेश्चन करने होंगे चार में से। तेरह नंबर क्वेश्चन है, इसके अंदर भी आपको कुछ क्वेश्चन देखने के लिए मिल रहे हैं और इसके आंसर आपको बुक में लेने। इस उसके बाद चौदह नंबर क्वेश्चन है, फिर आपका पंद्रह नंबर क्वेश्चन आता है। फिर हम बात करते हैं सेट सी की बात करते हैं। सेट सी है आपकी स्क्रीन पे, तो सेट सी के जितने छात्र वो देख सकते हैं यहाँ पे अलग अलग सेट के आने वाले हैं यहाँ पे पेपर, तो कोई सा भी पेपर आपके एग्जाम में आ सकता है, ध्यान रखें। ये पैसेज दे रखा है और पैसेज कंप्लीट आप पढ़ लीजिए इसको, और इसमें जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं इन क्वेश्चनों के आंसर की आपकी स्क्रीन पर रहने वाली हैं। वन टू और उसके बाद में यहाँ पे थ्री है, फिर आपको four five six seven eight nine ten, और सारे सारे आंसर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। ऑप्शन है, ये सारे ऑप्शन पूछे हैं क्योंकि पैसेज था। उसके बाद में दूसरा तो उसमें आपको नोट बनाने हैं, यानी कि नोट्स बनाने हैं, तो यहाँ पे ये रहा आपका नोट्स यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद में सेक्शन बी की बात करते हैं, तीसरे नंबर क्वेश्चन, तीन नंबर का क्वेश्चन है। उसके बाद में अथवा में इसमें पूछा गया है, तो इस तरीके से आपके एग्जाम में पेपर पूछे जाएंगे। इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से रट के जाना है एग्जाम में, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इसमें से आने वाले हैं सेट के अंदर। सेक्शन सी के अंदर ग्रामर है, ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं आगे सात नंबर क्वेश्चन। सात नंबर ए पार्ट है, ई पार्ट है, एफ पार्ट है, जे पार्ट है, के पार्ट है, और इसके आंसर आपको बुक में देखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद में सेक्शन डी की बात करते हैं, आठ नंबर है, पाँच नंबर का है ये, इसमें भी ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन के आंसर आपकी स्क्रीन पर ये रही। उसके बाद में नौ नंबर है, नौ नंबर क्वेश्चन है और इसके अंदर भी आंसर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाले हैं। उसके बाद में आता है बी पार्ट आता है इसका ही, ये भी पाँच नंबर का है और इसके अंदर भी आपको चार क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, चारों के आंसर ये रही। ठीक है, जैसे पहले में बी आएगा, दू, दूसरे में आएगा यहाँ पे ए ऑप्शन, तीसरे के अंदर सी ऑप्शन और जो चार नंबर उसके अंदर बी ऑप्शन। दसवां नंबर क्वेश्चन है, शॉर्ट आंसर देने होंगे, दस नंबर का क्वेश्चन है ये। ठीक है, तो इसको आप नोट कर लीजिए फटाफट से। उसके बाद में आता है ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ग्यारह के बाद में आपको बारह नंबर क्वेश्चन देखने को मिलेगा। कुछ तो थोड़ा बहुत यहाँ पे कट रहा है बट आप एडजस्टमेंट कर लेना। बारह नंबर के बाद में आपको यहाँ पे बारह के कुछ पॉइंट देखने के लिए मिलेंगे, चार क्वेश्चन इसमें। तेरह नंबर क्वेश्चन में आपको दो क्वेश्चन करने हैं, सभी में आपको लगभग तीन से चार क्वेश्चन मिलेंगे और उसमें एक या दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में करने होंगे। लिखा हुआ होगा बाकायदा यहाँ पे लिखा हुआ होगा कि आपको एन ए टू क्वेश्चन करने हैं, एन ए थ्री क्वेश्चन करने हैं, एन ए फोर क्वेश्चन करने हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन आता है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन आता है, इसके अंदर लास्ट क्वेश्चन है ये। उसके बाद में बात करते हैं सेक्शन, और ये आपका आता है सेक्शन ए के अंदर रीडिंग, रीडिंग कंपलसरी, इसको भी आप देख लीजिए और इसके आंसर भी आपकी स्क्रीन पे है। पैसेज वन, पैसेज टू, एक ही वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे इम्पोर्टेंट मिलने वाला है। तो सेक्शन तीन तक आ चुके हैं। ये जितने भी पैसेज है ना, वो सभी पैसेज, ये इन पैसेज से बाहर आपके एक भी पैसेज नहीं आने वाला है। तो जो भी मैं पैसेज दिखा रहा हूँ उन सभी पैसेज को आपको अच्छी तरह से रट के जाना होगा, क्योंकि इन पैसेज के अलावा आपको बाहर बिल्कुल भी नहीं आने वाला है। सिक्स पैसेज चल रहे हैं यहाँ पर, यानी कि ये पैसेज पैसेज पूरे हैं। पैसेज नंबर सात फटाफट से देख लीजिए क्योंकि समय बहुत कम है। पैसेज नंबर आठ, उसके बाद में आता है आपका नेक्स्ट।
passage number नौ, पैसेज नंबर नौ के आंसर आपको इस इस साइड में भी आपको देखने के लिए मिलेगा और इसके क्वेश्चन आपको इस इधर देखने के लिए मिलने वाले हैं। पैसेज नंबर टेन, फिर उसके बाद में नोट मेकिंग वाला आता है, यानी कि जो नोट बनाते हैं नोट्स, उसका आता है यहाँ पे। सेक्शन बी के अंदर राइटिंग आती है, तो इस तरीके से आपको बनानी होगी। यहाँ पे एग्जाम में किस तरीके से कॉपी लिखनी है वो भी दे रखा है कि ऐसे आपको एग्जाम में लिखना होगा, नोट्स बनानी होंगी इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, तो आप इस तरीके से आप लिख सकते हैं। लेटर भी दे रखा है कि लेटर आपको किस तरीके से लिखना होगा। फॉर्मूले जो फॉर्मल लेटर है वो भी आपको दे रखा है कि किस तरीके से आपको फॉर्मल लेटर लिखना होगा। तो आपको जितने भी आप देख सकते हैं बहुत पेजेस यहाँ पे। सेक्शन सी आता है, ग्रामर का आता है। इस ग्रामर के अंदर भी आपके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, इनसे बाहर भी बिल्कुल नहीं आने वाले हैं। तो ग्रामर वाले जो क्वेश्चन आप वो भी देख सकते हैं। और जो ये पीडीएफ है ये आपको टेलीग्राम पे आपको ज़रूर देखने के लिए मिल जाएगी। क्लियर, आप वहाँ पे भी आप देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को शेयर कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।